Hello everybody and welcome. आज हम बनाने जा रहे हैं Bluebird का इंस्टेंट चाइना ग्रास, जिसे मिल्क जैली भी कहते हैं। ये मैंने स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का लिया है और ये इजी टू कुक है और यहाँ लिखा है जस्ट ऐड मिल्क, यानी इस पैकेट के अलावा हमें सिर्फ दूध की ज़रूरत रहेगी। इसमें और भी काफ़ी सारे फ्लेवर्स आते हैं। इसका वेट है हंड्रेड ग्राम्स और इसका प्राइस है फिफ्टी रुपीज़। तो हम इसे ओपन कर लेते हैं। ये देखिए, ये सैचे इसमें से निकला है। मैं इसे काट के बाउल में ट्रांसफ़र कर देती हूँ ताकि पता चल सके कि होता क्या है इसके अंदर। ये देखिए, आपको पिंक हल्का सा कलर दिख रहा है और इसमें शुगर के ग्रैन्यूल्स है। ये मैंने आधा लीटर दूध है जिसे अच्छे से बॉईल कर दिया है। जब ये बॉइलिंग टेम्परेचर पे आ जाता है, हमें ये मिक्स को इसके अंदर डाल देना है और अच्छे से स्टर करते हुए, चलाते हुए इसे पकाना है। हमें इसे तब तक पकाना है कि जो कंटेंट्स आपको दिख रहे हैं ना चम्मच के ऊपर, वो अच्छे से मिक्स ना हो जाए। तो बहुत जल्दी ही बन जाता है और बहुत ही टेस्टी होता है। कभी ऐसा हो कि कोई मेहमान आने वाले हैं और डिज़र्ट प्लान नहीं किया है, तो ये फटाफट बनने वाली डिज़र्ट है। तो ये अब रेडी हो चुका है। हम इसे ट्रांसफ़र कर देंगे। जिस भी वेसल में आप सर्व करना है, बाउल में, ग्लास में, तो आप इसे सर्व कर सकते हैं। मैंने यहाँ बाउल लिया है और फ्लैट सरफेस की प्लेट लिया है। तो बस डिफरेंस दिखाना चाहती हूँ कि अगर आप बाउल में बनाएंगे तो ज़्यादा देर लगता है सेट होने में, और अगर आप प्लेट में बनाएंगे, ऐसी प्लेट्स में, तो बहुत क्विकली सेट हो जाता है। बस टाइमिंग की बात है, इसीलिए दो तरीके के मैंने बर्तन लिए हैं। तो कभी जल्दी हो तो फ्लैट सरफेस वाला बर्तन ले लीजिए। अब 10 मिनट हो चुके हैं, हम इसे चेक कर लेंगे। ये देखिए, जो ये प्लेट वाला है एकदम अच्छे से सेट हो चुका है रूम टेम्परेचर पे, और ये जो बाउल वाला है अब भी सेट नहीं हुआ है। सेट तो होगा बट थोड़ा सा टाइम और लगता है। तो कभी जल्दी हो तो ऐसे बर्तन में बनाना ज़्यादा अच्छा है। ये देखिए, अब इसको भी थोड़ा टाइम और हो चुका है, ये भी अच्छे से सेट हो चुका है और ये बहुत ही अच्छा बनता है और जल्दी से बन जाता है। मैं तो इसे काफ़ी बार बनाती रहती हूँ, तो आप लोगों को भी अगर पसंद आया हो या टेस्ट करना चाहते हो ज़रूर बनाइएगा। बाय।